Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे noun के बारे में, जिसमें हम देखेंगे definition of noun, classification of noun and function of noun. तो चलिए शुरू करते हैं। What is the definition of noun? Noun is the naming word. ये noun की सबसे छोटी डेफिनेशन है। हम noun को कह सकते हैं नेमिंग वर्ड, संज्ञा नामकरण शब्द है। इसकी एक अल्टरनेटिव डेफिनेशन है, a noun is a word used as the name of a person, place, animal और थिंग। किसी व्यक्ति, स्थान, जानवर अथवा वस्तु के नाम को संज्ञा कहते हैं। एग्जाम्पल जैसे राम, राम एक पर्सन का नाम है, दिल्ली एक प्लेस का नाम है, कैट एक एनिमल का नाम है, बुक एक चीज़ का नाम है, thing. What is the classification of noun? There are five types of noun. The first one is proper noun, जिसको हम हिंदी में कहते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। A proper noun is the name of a particular person, place, animal or a thing. किसी विशेष व्यक्ति, स्थान, जानवर अथवा वस्तु के नाम को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल रेहान, रेहान एक पार्टिकुलर व्यक्ति का नाम है, मुंबई एक पार्टिकुलर जगह का नाम है, टॉमी एक पार्टिकुलर कुत्ते का नाम है और गीता एक पार्टिकुलर किताब का नाम है। प्रॉपर noun की दो नोट करने वाली चीज़ हैं। पहली है कि proper noun always, proper nouns are always written with a capital letter at the beginning. मतलब प्रॉपर noun हम, प्रॉपर noun का पहला लेटर हमेशा कैपिटल लेटर होगा। जैसे हम देखेंगे रेहान में, रेहान में आर कैपिटल लेटर है, मुंबई में एम कैपिटल लेटर है, टॉमी में टी कैपिटल लेटर है और गीता में जी कैपिटल लेटर है। दूसरी नोट करने वाली बात यह है कि proper noun are sometimes used as common noun. For example Sachin is the Bradman of India. यहाँ पे सचिन भी प्रॉपर noun है, किसी एक पार्टिकुलर व्यक्ति का नाम है। हम जानते हैं सचिन, सचिन तेंदुलकर को, उसको हम क्रिकेट का भगवान भी कहते हैं और ब्रेडमैन को भी हम क्रिकेट का भगवान ही कहते थे पहले। तो हम यहाँ पे दो प्रॉपर noun को एक स-, एक ही सेंटेंस में दिखाए हैं, लेकिन यहाँ पे जो ब्रेडमैन है वो कॉमन noun की तरह यूज हुआ है। Second one is common noun, जिसको हम हिंदी में कहते हैं जातिवाचक संज्ञा। A common noun is the name given in common to person or thing of same kind. एक प्रकार के व्यक्तियों या वस्तुओं को दिया गया एक नाम जातिवाचक संज्ञा कहलाता है। For example book, window, boy and girl. यहाँ पे बुक सारी किताबों को हम कह सकते हैं, विंडो सारी खिड़कियों को कह सकते हैं। अगर हम किसी को बॉय कहते हैं तो पूरे उसकी जाति जो है उसको हम बोध करते हैं, और गर्ल कहते हैं इस तरह या गर्ल का बोध होता है।
इसमें नोट करने वाली बात यह है, if a proper noun is used as a common noun there comes article before the noun. अगर एक प्रॉपर noun कॉमन noun की तरह यूज होता है तो उस कॉमन noun के पहले आर्टिकल द आती है। For example, Kalidas is the Shakespeare of India. यहाँ पे शेक्सपियर प्रॉपर noun है, लेकिन यहाँ पे कॉमन noun की तरह यूज हुआ है, उसके पहले आर्टिकल द आया है। हमने पिछले एग्जाम्पल देखा था, उसमें भी Sachin is the Bradman of India. यहाँ पे ब्रेडमैन जो कॉमन noun है उसके पहले आर्टिकल द है। The third one is collective noun, जिसको हम हिंदी में कहते हैं समूहवाचक संज्ञा। A collective noun is the collection of similar individuals. एक ही प्रकार के व्यक्तियों, जानवरों अथवा वस्तुओं के समूह को समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। For example, an army. An army is the collection of soldiers. A crowd is a collection of people. A bevy is a collection of girls. A library is a collection of books etcetera. यहाँ पर army, crowd, bevy and library collective nouns हैं। The fourth one is material noun, जिसको हम हिंदी में कहते हैं द्रव्यवाचक संज्ञा। The substances from which any other substances are made, these substances are called material nouns. ऐसे पदार्थ जिनसे किसी दूसरे पदार्थ को बनाया जा सके उसके नामों को द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल मिल्क, मिल्क से हम दूध बना, दही बना सकते हैं, रसगुल्ले बना सकते हैं, पनीर बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल गोल्ड, उससे हम नेकलेस बना सकते हैं, रिंग बना सकते हैं। नोट है कि मटेरियल noun से बनी वस्तुएं कॉमन noun हो जाती हैं। सभी वस्तुएं जो मटेरियल noun से बनती हैं वो कॉमन noun हो जाती हैं, जैसे दूध से बनी हुई रसगुल्ला, पनीर आदि, घी से बनी हुई खुरमा, पूरी आदि, ये सब कॉमन noun हो जाती हैं। The fifth one is abstract noun, जिसको हम हिंदी में कहते हैं भाववाचक संज्ञा। An abstract noun is usually the name of a quality, action or state. Abstract noun से गुण, भाव या दशा का बोध होता है। For example honesty, wisdom, friendship etcetera. Abstract noun ना तो गिना जा सकता है और ना उनको तौल सकते हैं और ना ही उनका आकार होता है। मतलब एब्स्ट्रैक्ट noun का कोई आकार नहीं होता, उसको हम वेट नहीं कर सकते और ना उसको गिन सकते हैं। एब्स्ट्रैक्ट noun के अंत में प्रायः ness, ment, dom, ty, ship etcetera suffix आते हैं। फॉर एग्जाम्पल ऑनेस्टी, यहाँ ऑनेस्ट में टी वाई लास्ट में आया सफिक्स ऑनेस्टी, काइंडनेस में एन एस आया है, मूवमेंट में मेंट आया है, किंगडम में डम आया है एंड फ्रेंडशिप में शिप आया है। इसी तरह हम एब्स्ट्रैक्ट noun को पहचानते हैं।
कॉमन noun को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है, काउंटेबल noun और uncountable noun. Countable noun that which can be counted, वे संज्ञा जिसको हम गिन सकते हैं उसको हम काउंटेबल noun कहते हैं। Uncountable noun that which can not be counted, वे संज्ञा जिनकी गणना नहीं की जा सकती अनकाउंटेबल noun कहलाती है। There are some points to remember. First one is proper noun, common noun and collective nouns are called countable nouns. Proper noun, common noun और कलेक्टिव noun काउंटेबल noun होते हैं, जबकि material nouns and abstract nouns are called uncountable noun. Material noun और एब्स्ट्रैक्ट noun अनकाउंटेबल noun होते हैं। Third point is uncountable noun के पहले ए या एन लगाकर सिंगुलर, वो एस या ई एस लगाकर प्लूरल नहीं बनाया जा सकता। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इसका पॉइंट है कि अनकाउंटेबल noun के पहले ए या एन लगाकर सिंगुलर या एस या ई एस लगाकर प्लूरल नहीं बनाया जा सकता, जबकि काउंटेबल noun के पहले लगा ए या एन लगाकर हम सिंगुलर बना सकते हैं और एस या ई एस लगा के हम प्लूरल बना सकते हैं। The fourth property is uncountable noun के साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पे a gold is a precious metal, यहाँ पे गोल्ड के पहले आर्टिकल ए आई है, ये गलत है। Gold is a precious metal, ये सही सेंटेंस है। Second example is we must oppose injustices done to the poor. यहाँ पे इनजस्टिस के इनजस्टिस में एस लगा हुआ है तो इस प्लूरल दिखाया गया है, लेकिन हम अनकाउंटेबल noun को एस या ई एस लगाकर प्लूरल नहीं बना सकते। हमने अभी अभी पढ़ी है तीसरी प्रॉपर्टी, देखिए तो यहाँ पे सेंटेंस सही होगा, we must oppose injustice done to the poor. What is the function of a noun? संज्ञा किसी सेंटेंस में कार्य कैसे करता है? There are five functions of a noun. Noun किसी एक सेंटेंस में पांच तरीके से काम करता है। पहला फंक्शन है noun works as a subject in any sentence. Noun किसी वाक्य में कर्ता अथवा सब्जेक्ट की तरह काम करता है। For example Ram is a teacher. यहाँ पे राम जो एक noun है वो सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग किया गया है। Noun का दूसरा फंक्शन है noun works as an object in any sentence. Noun किसी वाक्य में कर्म अथवा ऑब्जेक्ट की तरह प्रयोग होता है या काम करता है। For example I teach Ram. यहाँ पे राम जो noun है वो यहाँ पे एज ए ऑब्जेक्ट प्रयोग किया गया है।
Noun का तीसरा फंक्शन है noun works as subject complement in a sentence. Noun वाक्य में सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट का अर्थ होता है पूरक, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट की तरह काम करता है। For example, I am Laraib. इस सेंटेंस में लारैब जो noun है ये सब आई सब्जेक्ट है, उसका कॉम्प्लीमेंट बन के प्रयोग किया गया है। Noun का चौथा फंक्शन है noun is governed by preposition in any sentence. Noun किसी वाक्य में प्रीपोजिशन के द्वारा प्रभावित किया जाता है। For example, Ram is playing with Rahman. इस सेंटेंस में रहमान noun preposition with के द्वारा प्रभावित या गवर्न्ड किया गया है। Noun का पांचवा फंक्शन है noun works as case in apposition in any sentence. Noun वाक्य में केस इन अपोजिशन का भी काम करता है। Noun का ये पांचवा फंक्शन सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है, ये अक्सर कंपटीशन एग्जाम्स में पूछा जाता है। For example, Lucknow the capital of Uttar Pradesh is a big city. इस वाक्य में कैपिटल ऑफ उत्तर प्रदेश लखनऊ का केस इन अपोजिशन है। तो चलिए जानते हैं केस इन अपोजिशन होता क्या है। What is case in apposition? जब किसी noun के दो रूप आमने सामने लिख दिए जाएं तो दूसरा वाला रूप पहले वाले का केस इन अपोजिशन होता है। जैसे एग्जाम्पल था Lucknow comma the capital of Uttar Pradesh comma is a big city. इस वाक्य में लखनऊ noun का एक रूप है जबकि the capital of Uttar Pradesh noun का दूसरा रूप है। ये दोनों रूप एक दूसरे के आमने सामने लिखे हुए हैं, तो यहाँ पे कैपिटल ऑफ उत्तर प्रदेश लखनऊ का केस इन अपोजिशन है। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।